इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। Alex Junior Syrup को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट मिचली, पेट खराब होना और चकत्ते हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफ़ेक्ट को लेकर चिंतित हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से चक्कर और नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह ना जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसके लिए मानसिक फोकस की ज़रूरत हो। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्योंकि इससे और अधिक चक्कर आ सकते हैं। यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइड्स लेना फ़ायदेमंद है। इसे लेने से पहले अगर आपको या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वह आपको एक उचित डोज दे सके। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। Alex Junior Syrup के मुख्य इस्तेमाल सूखी खांसी का इलाज। Alex Junior Syrup के लाभ सूखी खांसी का इलाज। सूखी खांसी, जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है। इससे परेशानी होती है। आमतौर पर यह गले में खरखरेपन से जुड़ा होता है और यह जुकाम, फ्लू, एलर्जी और गले के इरिटेंट के कारण हो सकता है। Alex Junior Syrup सूखी और खुश्क खांसी को दबाता है। यह दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। Alex Junior Syrup आमतौर पर कुछ मिनटों के भीतर काम करना शुरू कर देता है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। इसे डॉक्टर द्वारा पर पर्ची में लिखे गए गए अनुसार लें। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें। Alex Junior Syrup के साइड इफ़ेक्ट। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। Alex Junior के सामान्य साइड इफ़ेक्ट पेट खराब होना, नींद आना। Alex Junior Syrup का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इस्तेमाल करने के पहले लेवल की जांच कर लें। इसे मापने वाले कप से मापें और फिर पिएं। इस्तेमाल करने के पहले अच्छी तरह से हिलाएं। Alex Junior Syrup को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।